देखे जब किसी उड़ते हुए plane के सारे engine fail हो जाते है तो pilots plane को crash होने से बचाने के लिए इस छोटे से पंखे को नीचे लिटका दिता है तो अब सवाल यह आता है कि आखिरी छोटा सा पंखा इतने बड़े plane को crash होने से बचाता कैसे है देखी किसी भी aeroplane को power supply उसकी engine से मिलती है देखी जब plane के engine ही fail हो जाते है तो plane की बिजली भी चली जाती है जिसकी वज़े से plane के अंदर का navigation system काम करना ही बंद कर देता है जिसकी वज़े से pilots ना तो flight को navigate कर पाते है और ना धंक से control कर पाते है और ना ही air traffic control वालों से contact करके help मांग पाते है तो इस emergency के हालत में pilots एक छोटे से पंखी को plane से नीचे लटका देते है उसको RAT कहा जाता है रैम air turbine जो हवा के pressure से घूम कर बिजली पर्लूस करती है और plane के सारे electrical system को फिर से ओन कर देती है जिसे एक बाद फिर से plane का सारा control pilots के हाथ में आ जाता है